शतरपुर के बस स्टेंड इस्थित जोगेंदर पैटोल पम के पास बने पार्क को भूमाफियों ने तोड़ दिया लोगों का आरूप है कि लाव पहुचाने के लिए ठेकेदार और भ्रष्ठ अधिकारियों ने मिलकर पार्क को तुड़वा दिया है सिक्क समाज के लोगों का कहना है कि पार्क को फिर से बनवाए जाए अगर पार्क नहीं बनाए गया तो सिक्क समाज के लोग उगर आंदूरन करेंगे राजो सर्दान ने कहा कि पार्क को हटाने के लिए कुछ ठेकेदारों द्वारा ठेका लिया गया था जिसमें वहे काम्याब हो गए अगर यातेयाद व्योस्ता की बात होती तो शहर में अन्ने जगों पर भी चाम लगता पहली ओनी स्थानों पर ध्यान क्यों नहीं दिया गया फबारा चौक पर बने चौराही पर प्रति दिन घटनाय होती है साथ ही शहर में दरजनों बिवागर बिना पर नीशन के चल रहे हैं क्या प्रिसासन को इस पर ध्यान नहीं देना चाहिए लेकिन बात यातेयात की नहीं बलकि भू माफियों को लाब पहुचाने की है जिसके चलते शहर के बीचोबीच बने सुंदर पार्क को रातो रात तोड़वा दिया गया अगर पार्क उसी स्थान पर दोबारा नहीं बनवाय गया तो सिक समाज उगर आंदुलन करेंगे उन्होंने कहा कि पूर्व में प्यारा सिंग के नाम से तिराहा पर पार्क बनाने की गुजना की गई थी ना अध्यक्ष नगरपाली का अध्यक्ष को पता चला और ना ही मेरी पूरी परिशत को पता चला लेकिन आजी जब सिक्क समाज के द्वारा भी हमको इस चीज का एक आवेदन दिया गया, एक शिकायत दी गई की कैसे करके पार्क तोड़ दिया गया तो इसी शिकायत के उस पे चलते हमने जो हमारी परिशाद जो हमारी PIC है उनके सभी मेंबरों की आज एक दल उनका गठित क दिया है जो कि इसका जाच करेगी और जाच करने पर जो भी दोशी पाया जाएगा जिसने भी इसको तोड़ने में वो लिप्त होगा उसके खिलाफ कठोर से कठोर कारवाई निश्चित होगी पीछे एक विसाल मॉल वन रहा है जिसके कारने पूरा निड़ने लिया गया इसे क्या मानती है यह सारी चीज़ा जाच में आएंगी तब मैं कुछ कह पाऊंगी लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो बहुत गलत हुआ है क्योंकि हमारे नेता के साथ हमारे सिख समाज के नेता के स प्रतिमा बिल्कुल बनेगा बिल्कुल यह पार्क बनेगा और यहां पर हमारे स्वर्गिये सरदार प्यारा सिंग प्रतिमा भी सापित की जाएगी चाहतर पर से सुशील सिभारी की रिपोर्ट